वीर्टा विरासत में नहीं मिलती, वीर्टा एक परंपरा होती महराणा प्रताप की परंपरा अगर हिंदुस्तान में रही है तो चेतक की वो परंपरा भी रही है और आज जो कहानी हम आपको सुनाने वाले हैं उसमें हिंदुस्तान का समूचा इतिहास भी समाहित हो जाता है आज कहानी रश्रुपती अंगरक्षकू की कि अगरक्षकू की तेश की सेन्य परंपरा का प्रतिविम्ब हैंगे एक तो ये पूरे देश को पूरे विश्व में देखे जाते हैं जब वो परेड में राश्पती जी को राजपत पे लेके जाते हैं एसकॉट करते हुए इनके मन में काफी गर्व महसूस करता है कि आप देश के सबसे उच अधिकारी को लेके आप जा रहे हैं देश के प्रथम नागरिक का अध्वित्य सुरक्षा दस्ता है प्रेजडेंट्स बॉडिगार्ड एक रेजिमेंट ऐसी है अकेली रेजिमेंट है पूरे इंडियन आर्मी में जिसे हम एक स्पेशल और एक यूनीक रेजिमेंट कहते हैं जो प्रेजिडेंट की पर्सनल यूनिट होती है ये वीरों का अनुखा दल है जो तीन अलग विधाओं में पारंगत है ये किसी भी आपको दूसरी यूनिट में नजर नहीं आएगा जहां के जवान तीन ट्रेड में है राइडर भी है पराट्रूपर भी है और टैंक मैं भी है ये भारतियता और वीरता का समारोहिक समावेश है हमारा यूनिट से प्रेजेंट बोडिगार्ड से हर साल एक जेशियो और छे जवान डिप्लोमेंट से अचिन के लिए जाते हैं और जो भी वहाँ यूनिट होती है उसके साथ डिप्लोई कर जी जाते है अश्व और उनके योधाओं के बेमिसाल संबंद का उदाहरण पेश करती भारतिय सेना की सबसे अलग रेजमेंट की कहानी आज हम आपको सुनाने वाले है झाले है